नमस्कार, मैं doctor Ashutosh Jha, consultant orthopaedics, Manipal hospital Ghaziabad से। आज हम चर्चा करेंगे एक कॉमन ऑर्थोपेडिक प्रॉब्लम के बारे में जिसका नाम है Arthritis. जी हाँ, Arthritis. Arthritis का मतलब होता है जोड़ों के अंदर होने वाली सूजन। Arthritis ये तो कई प्रकार के होते हैं, लेकिन ब्रॉडली इनको अगर हम देखें तो कुछ मेजर ग्रुप्स में डिवाइड किया जा सकता है, जिसमें सबसे कॉमन होता है ऑस्टियोआर्थराइटिस, जो हमारे घुटने को अफेक्ट करता है। इसके अलावा RheumatoidArthritis और रिएक्टिव Arthritis भी बहुत कॉमन है, जो नॉर्मली किसी वायरल फीवर या गैस्ट्रोएंटराइटिस यानी पेट में इन्फेक्शन होने के बाद मरीजों के बॉडी में अलग-अलग जोड़ों में सूजन के साथ प्रकट होता है। कुछ रेयर किस्म के Arthritis भी होते हैं, जैसे कि जिनको सोरियासिस की बीमारी होती है या जिनको इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ यानी पेट के अंदर आंतों में सूजन की बीमारी होती है, उनमें भी लेट स्टेज में Arthritis की शिकायतें पाई जाती हैं। तो अलग-अलग किस्म के Arthritis होते हैं। इन Arthritis के प्रकार को जानने के बाद अब हम ये समझना चाहेंगे कि इनके लक्षण क्या होते हैं। जैसा कि मैंने बताया, Arthritis का मतलब होता है जोड़ों के अंदर होने वाली सूजन। तो जी हाँ, Arthritis में आपके जोड़ों में सूजन उत्पन्न होती है। सूजन के साथ-साथ जोड़ों में अकड़ापन आता है यानी stiffness. सो के उठने पे आपके जोड़ बिल्कुल जाम से महसूस होते हैं। जैसे जैसे दिन बढ़ता है आपकी समस्याएँ थोड़ी-थोड़ी बेहतर हो सकती हैं। सोने के बाद या रेस्ट करने के बाद ये दोबारा बढ़ सकती हैं। Arthritis के और भी लक्षण होते हैं जिनमें उनके सिस्टमिक मैनिफेस्टेशन यानी जिस बीमारी के कारण वो Arthritis आपके बॉडी में हो रहा है उसके भी लक्षण होते हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस ज़्यादातर हमारे घुटनों को अफेक्ट करता है, इसके अलावा कूल्हों पे भी इसका असर देखा जाता है। RheumatoidArthritis एक मल्टी सिस्टम अफेक्ट करने वाली बीमारी है जिसमें शरीर के विभिन्न अंगों पे इसका असर देखा जाता है, लेकिन प्राय शुरुआत के दिनों में मरीजों के हाथों और पैरों की छोटी उंगलियों में सूजन और आगे चल के टेढ़ापन महसूस होता है। रिएक्टिव Arthritis का मरीज़ ये बताता है कि हमें कुछ समय पहले बुखार हुआ था या पेट में इन्फेक्शन हुआ था और उसके बाद हमारे जोड़ों में दर्द हो रहा है। और इसमें एक ख़ास पैटर्न ऑब्जर्व करते हैं कि समय बदलने के साथ-साथ दो से तीन दिन के अंदर एक जोड़ से दूसरे जोड़ में ये माइग्रेट करता है, इसलिए इसे माइग्रेटरी पॉलीआर्थ्राल्जिया भी कहा जाता है। तो कैसे डायग्नोस करें कि ये केस Arthritis का है कि नहीं, इसके लिए कुछ सिंपल ब्लड टेस्ट होते हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस को डायग्नोज करने के लिए हमें सिर्फ एक्सरे की ज़रूरत होती है। ट्रीटमेंट की अगर बात करें तो सारे Arthritis के लिए अलग-अलग किस्म के ट्रीटमेंट उपलब्ध है। ऑस्टियोआर्थराइटिस में हम जॉइंट के अंदर जो कार्टिलेज में घिसावट हो रही है उसको प्रोटेक्ट करने की दवाइयाँ देते हैं। एडवांस स्टेज के केस में इसमें नी रिप्लेसमेंट की ज़रूरत पड़ती है। RheumatoidArthritis जैसा कि मैंने बताया एक सिस्टमिक डिजीज़ होती है, इसमें बॉडी के और भी अंग अफेक्टेड होते हैं और इसके लिए एक डेडिकेटेड ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल होता है जिसे हम फॉलो करते हैं, जिसमें कुछ दवाइयाँ दी जाती हैं और अगर एडवांस स्टेज में पेशेंट है तो बॉडी की इम्यूनिटी को मॉडिफाई करने के लिए कुछ नई दवाइयाँ आई हैं जिन्हें बायोलॉजिक्स कहा जाता है।
इसके अलावा और भी विभिन्न प्रकार के Arthritis होती हैं जिसके ट्रीटमेंट उसके सिस्टमिक अफेक्शन के अकॉर्डिंग दिया जाता है। Arthritis को प्रिवेंट कैसे कर सकें, ऐसा कोई ख़ास तरीका नहीं है जिससे आप Arthritis को प्रिवेंट कर सकते हैं, लेकिन कुछ कंसेप्ट ये बताते हैं कि एंटी इन्फ्लेमेटरी डाइट लेने से हमारे Arthritis की पॉसिबिलिटी कम होती है। रेगुलर एक्सरसाइज करने से, बोन के स्ट्रेंथ को मेंटेन करने से, डाइट में प्रॉपर के कैल्शियम के इंटेक को रखने से हम Arthritis को आगे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो आइए Manipal Hospital Ghaziabad और हमसे संपर्क कीजिए। और अगर आपको जोड़ों के अंदर सूजन या उसमें अकड़ापन यानी stiffness की दिक्कत आ रही है तो शायद आपका बीमारी Arthritis हो सकता है। इसके लिए संपर्क करने से बिल्कुल ही झिझक न करें। हमारे पास हर प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध है जिससे हम अर्ली स्टेज में आपके Arthritis को डायग्नोज करके आपको सही रास्ता दिखा सकते हैं। धन्यवाद।